हेलो गाइस, vikkipedia चैनल में आपका स्वागत है। मैं विपुल जैन आज आपको बताने जा रहा हूं चैप्टर 5 सांतत्य अवकलनीयता में एक्सरसाइज 5.2 हम करने जा रहे हैं। पिछली वीडियो में हमने एक्सरसाइज 5.1 के क्वेश्चन को सॉल्व किया था। तो देखिए हम क्वेश्चन नंबर 5.2 को किस तरीके देखिए क्वेश्चन नंबर 5.2 को किस तरीके से प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। तो उससे पहले उनके कुछ फॉर्मूलों को समझ लें तो हमें ज़्यादा बेटर रहेगा। देखते रहिए vikkipedia चैनल। जय जिनेंद्र। यहाँ देखिए सांतत्य तथा अवकलनीयता एक्सरसाइज 5.2 को हम सॉल्व करेंगे। उससे पहले हम कुछ फॉर्मूलों को सीखेंगे। इन फॉर्मूलों को हमने एक्स इलेवेंथ क्लास में पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन हम फिर से रिवाइज करने के लिए हम फिर से यहाँ पर आपके सामने लिख रहे हैं इन फॉर्मूलों को। आप देखिए और नोट करते जाइए अपनी नोटबुक पर, ठीक है। चलिए मैं, मैं लिख रहा हूँ, आप भी अपनी नोटबुक पर लिखें मेरे साथ। पहला फॉर्मूला है d over d x c equal zero, ठीक है। नेक्स्ट फॉर्मूला है इसका second, d over d x x पे power n equal n x n minus one, ठीक है। Third formula d over d x a पे d over d x a पे power x a log a d over d a पे पावर एक्स बराबर ए पे power x log a base e. Fourth formula d over d x e पे पावर एक्स ई पे power x. Next d over d x अब लॉग एक्स, लॉग एक्स को हम ओपन करते हैं वन अपॉन एक्स, ठीक है। Next point of six d over d x sine x, sine x का होता है कॉस एक्स, ठीक है। ये क्वेश्चन, ये पॉइंट ऑफ सिक्स हमने पॉइंट लिखे हैं। यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट हम लिखते हैं question number point number seven, d over d x cos x, इसका होता है माइनस साइन एक्स, ठीक है। Point of eight d over d x tan x, tan x का होता है sec square x. Point of nine d over d x sec x, sec x का होता है सेक एक्स टेन एक्स, ठीक है। Next point, point number ten, d over d x cot x, ये होता है आपका cosec square x minus cosec square x. Next point d over d x cos x, इसका होता है minus cosec x cot x. ठीक है, एक और रह गया। नेक्स्ट है ट्वेल्व लॉग एक्स, हाँ d over d x log x base e, तो one upon a log a base e. ठीक है, आप इन कुछ आप इन फॉर्मूलों को पहले याद करिए और फिर हम इस एक्सरसाइज को अच्छे से समझेंगे। इसके बाद कुछ फॉर्मूले और हैं जिनको हमने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है अच्छे से। ठीक है, आप इन फॉर्मूलों को देख लीजिए, ये फॉर्मूले बहुत ही सिलेक्टेड हैं, इंपॉर्टेंट हैं और ये डिफ्रेंसिएशन में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले फॉर्मूले हैं। D over d x constant ये है, कांस्टेंट अंक अगर जो आता है उसका जो डिफरेंशियल होता है वो जीरो होता है। D over d x x पे पावर एन का जो होता है n x n minus one, d over d x a पे पावर एक्स का होता है ए पे power x log a base e, d over d x e पे पावर एक्स का होता है ई पे power x, d over d x log x base e, ठीक है, log x base e one upon x, d over d x sine x equal cos x, d over d x cos x equal minus sine x, d over d x tan x का होता है sec square x, d over d x sec x equal sec x tan x, d over d x cot x का होता है minus cosec square x, d over d x cos x का होता है minus cosec x cot x, d over d x log x base a होता है one upon a log a base e. ठीक है, नेक्स्ट फॉर्म को हम लेके चलते हैं। देखिए, हम कुछ सम पॉइंटों का अध्ययन पहले भी कर चुके हैं, तो यहाँ पर कुछ पॉइंट ऑफ लिख रहे हैं हम यहाँ पर, जैसे d over d x, d over d x f x plus g x. ठीक है, तो इसको हम लिखेंगे, इसको जब हम आ, इस तरह के अगर कोई फंक्शन हमारे सामने आ जाता है कि एफ एक्स और जी एक्स इस तरीके से दिया हुआ है और बीच में प्लस ऐड है, तो हम इसको सॉल्व करेंगे d over d x f x, ठीक है, ये plus d over d x g x. Next इसका जो पॉइंट, इसके जो मल्टीपल है वो देख लीजिए, डी ओवर डी एक्स, अगर इसके साथ कोई भी हमारे कोई भी कांस्टेंट नंबर आ जाता है, कोई भी कांस्टेंट संख्या इसके साथ रखी जाती है और एफ एक्स का हमें डिफ्रेंसिएशन करना है, तो इस कांस्टेंट अंक को हम बाहर लिखेंगे और उसके बाद इसका अवकलन करेंगे। ठीक है, तीसरा पॉइंट ऑफ व्यू है, अगर दो फंक्शन दे दिए जाएं d over d x multiple के अंदर f x into g x, अगर हम इसका अवकलन करना है, इसका गुणनफल करना है, तो एक सिस्टम है, इसको हम किस तरीके से करते हैं, इसको पहला मान लेते हैं और इसको दूसरा मान लेते हैं, फर्स्ट और सेकंड। तो फर्स्ट और सेकंड डेरिवेटिव को किस तरीके से हम करते हैं वो आप जरा देखिए। फर्स्ट फलन एफ एक्स इंटू सेकंड का डिफरेंशिएशन, ठीक है, प्लस सेकंड इंटू सेकंड आपका जी एक्स है, सेकंड इंटू फर्स्ट का अवकलन, ठीक है। अगर मल्टीपल में दो प्रोडक्ट, दो प्रोडक्ट फंक्शन है, दो प्रोडक्ट फंक्शन है, तो इसका हम मल्टीपल इस टाइप से करेंगे। अब इसके बाद एक पोजीशन और बनती है जो डेरिवेटिव में बहुत खास है, जैसे f x upon g x. आप इसको देख लीजिए, ये पोजीशन बहुत ही स्ट्रांग है, बहुत अच्छी है, इसको समझिए आप ज़रा। ये आपका न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की फॉर्म है। यहाँ पर डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर को हम किस तरीके से रखते हैं अपनी पोजीशन में, उसको आप समझिए। जैसे डी ओवर डी एक्स, ये रखेंगे denominator, g x, differentiation, numerator, ठीक। आगे चलेंगे, माइनस का निशान आएगा। देखिए यहाँ पर ये बात ध्यान रखने वाली है कि प्रोडक्ट के अंदर पॉजिटिव आता है, प्रोडक्ट के अंदर, और डिवीजन में नेगेटिव आता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ देखिए g x d over d x f x denominator differentiation numerator. अब न्यूमरेटर, ठीक है, इन फॉर्मूलों को आप रिमेंबर रिवाइज कीजिए, अच्छे से समझिए, ठीक है। आप लेना चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मैं आपको पूरा दिखा सकता हूँ जिससे आप नोट कर सको अपने। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए पूरे का, ठीक है। मैं आपको दो मिनट का दो सेकंड का टाइम दे रहा हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिससे आप काम कर सकें, ठीक। अब हम अब हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है। आपने नोट कर लिए होंगे मेरे हिसाब से। अब हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, इसका क्वेश्चन चलते हैं, इसको क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
देखिए एक्सरसाइज 5.2 हम करने जा रहे हैं। एक्सरसाइज 5.2 का पहला क्वेश्चन है, यहाँ लिखा है क्वेश्चन नंबर, अ, 1 से 8 में x के सापेक्ष निम्नलिखित फलनों का अवकलन कीजिए, यानी x का डेरिवेटिव्स हमें करना है। तो सब, सबसे पहले यहाँ पहला क्वेश्चन है यहाँ पर एक्सरसाइज 5.2 का पहला question, sine x square five, sine x square plus five, ठीक है, ये क्वेश्चन हमें दिया हुआ है। यहाँ पर सबसे पहले हम लेट करेंगे, इसको मानेंगे किसके सापेक्ष हमें करना है, तो यहाँ लिखेंगे let y equal sine x square plus five, ठीक है, एट क्लियर। यहाँ पर हम इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो differential with respect to x we get, यहाँ करेंगे d y over d x sine x square plus five, sine x square plus five. तो सबसे पहले हम इसका अवकलन करेंगे, डिफ्रेंशिएशन करेंगे, तो ये हो जाएगा cos x square plus five, ठीक है। फिर इसके बाद इस स्टेप का करेंगे तो ये स्टेप है d over d x x square plus five, as a clear. अब आगे स्टेप में हम चलेंगे cos x square plus five, इसका करेंगे d over d x x square. देखिए ये कांस्टेंट नंबर है तो d over d x c जो हमने पहला, अ, फॉर्मूला बताया था वो वैल्यू आपकी जीरो हो जाएगी। ये कॉस स्क्वायर है तो कॉस स्क्वायर, अ, ये सॉरी ये एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर में हम एक्स पे पावर एन का फॉर्म लगाएंगे तो यहाँ पर देखिए d over d x x square, तो एक्स स्क्वायर को जब हम ओपन करेंगे तो ये हो जाएगा two x two minus one. यहाँ पर ये फॉर्मूले को हम यूज कर रहे हैं एक्स पे पावर एन को, तो ये होता है n x n minus one, ठीक है, एज ए क्लियर। यहाँ पर two x cos x square plus five, ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, ठीक है। Question number 2, cos sine x, cos sine x, let y equal cos sine x, ठीक है। Differential with respect to x we get ठीक है, यहाँ पर देखिए d y over d x is equal to, आप इसको समझिए, ये जो साइन एक्स लिखा है एक दूसरा एंगल ट्रिग्नोमेट्रिक फलन दिया हुआ है, इस पूरे को आप कुछ देर के लिए x मान लीजिए, तो cos x का होता है sin x माइनस का sin और ब्रैकेट में आ जाएगा sin x। ठीक है, फिर इसका डिफरेंशिएशन हम अगेन करेंगे तो sin x यहाँ पर लिखेंगे। अब यहाँ देखिए minus sine into sine x, अब इसका करेंगे तो ये cos x आ जाएगा, बस इसका इतना ही होगा और इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते। क्वेश्चन नंबर है आपका question number third. Question number third जो लिखा है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है sine a x plus b, sine a x plus b. यहां करेंगे let y equal sine a x plus b. ठीक है, इसको जब हम इसको सॉल्व करेंगे differential with respect to x, we get, यहां हम इसको करते हैं तो क्या आएगा d y over d x, sine x sine का हो जाएगा cos a x plus b, फिर d over d x a x plus b. Again करेंगे, अगेन करेंगे इसको फिर से, तो d y over d x, ठीक है, ये cos a x plus b लिखा है, cos a x plus b ये लिखा हुआ है। अब इसका जब हम इसे अवकलन करेंगे, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे, तो b तो आपका कांस्टेंट नंबर है, ये तो जीरो हो जाएगा, यहाँ पर a आएगा ओनली, तो ये इसका a से बचेगा ओनली, a रिमेन में बचेगा, बस ये इसका आंसर हो गया। ठीक है, आपको क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये है question number three. Question number four, question number four क्या कह रहा है मैं, क्वेश्चन नंबर फोर है sec tan under root x. ठीक है, लेट करेंगे इसको पहले, सबसे पहले let y equal sec tan under root x. ठीक है, इसको हमने सबसे पहले किया। अब यहां पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहां पर ये जो पोजीशन है, जैसे ये लिखा है, ठीक है, हमने इसको एक ब्लॉक में बंद कर दिया। क्यों कर दिया, उसका एक रीजन है। अब ये सेक हो गया और ये पूरा एक्स हो गया है ना। अब इसका हम डिफरेंशिएशन करेंगे, differentiation with respect to x, we get ठीक है, यहाँ पर देखिए d y over d x is equal to sec x का होता है डिफ्रेंसिएशन टेन एक्स। क्या होता है सेक एक्स का? सेक एक्स का होता है सेक एक्स टेन एक्स। तो सेक ब्रैकेट में लिखेंगे टेन रूट एक्स यानी सेक एक्स, फिर ये हो गया टेन टेन रूट एक्स, ठीक है। फिर इसका डिफरेंशिएशन अगेन फिर करेंगे तो ये वाला पद आएगा d over d x tan root x, ठीक है। अब हम इसको चलते हैं लेके, तो ये तो हम वैसा का वैसा ही लिखेंगे sec tan under root x tan root x. अब डिफ्रेंसिएशन जो टेन का होता है, टेन का होता है टेन रूट एक्स, यानी टेन एक्स, टेन का होता है सेक स्क्वायर एक्स। तो देखिए यहाँ पर सेक स्क्वायर रूट एक्स, ठीक है। अब हमारे पास जो रूट एक्स बचा है उसको और लिखेंगे d over d x root x, ठीक है, d over d x root x. अब इसको तो हम वैसा ही के लिए चल रहे हैं, sec tan root x tan tan root x sec square x. अब इसका अवकलन करेंगे तो इस पर पावर चढ़ी है, रूट का मतलब होता है एक बट्टे दो घात, एक बट्टे दो को हम सॉल्व करेंगे तो x पे पावर n की फॉर्म को हम ओपन करेंगे, x पे पावर n को ओपन करेंगे तो ये हो जाएगा एक बट्टे दो x पे पावर माइनस एक बट्टे दो, ठीक। फिर अगेन फिर करेंगे एक डिफ्रेंसिएशन x का, तो x का हो जाएगा वन, तो मैं यहाँ पर सीधे सीधे वन लिख दे रहा हूँ, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया sec tan root x tan tan root x sec square root x एक बट्टे दो एक्स पे पावर माइनस एक बट्टे दो। As a clear. Question number four ये हो गए आपके। देखिए डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव को हम सॉल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव जो लिखा हुआ है sine a x plus b upon cos c x plus d. यहाँ देखिए let y equal sine a x plus b upon cos c x plus d. Okay, differential with respect to, differential with respect to x we get. यहां हम जो फॉर्म यूज करेंगे, यहां पर हम डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर की फॉर्म को यूज करेंगे, जिसे हमने डिफ्रेंशिएशन के फॉर्म में आपको बता दिया था स्टार्टिंग में वीडियो के, ठीक है। यहाँ देखिए स्टार्ट में यहाँ पर कर रहा हूँ d y over d x. सबसे पहले डिनोमिनेटर को लिखेंगे, denominator cos c x plus d, ठीक है।
into d over d x sine a x plus b, ठीक है। इसके बाद देखिए, इसके बाद इसमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के फंक्शन में माइनस आता है और प्रोडक्ट के फंक्शन में प्लस आता है, तो यहाँ पर माइनस लगाएंगे। फिर इसके बाद इस फंक्शन को लिखेंगे यहाँ पर साइन ए एक्स प्लस बी, ठीक है। फिर इसका डिफरेंशिएशन करेंगे डी ओवर डी एक्स, ये हो गया आपका c x sine a x plus b, ये है आपका cos, cos c x, cos c x plus d, cos c x plus d, okay. और इस पूरे का होल डिनोमिनेटर का होल स्क्वायर अपॉन में cos c x plus d का होल स्क्वायर, ओके। यहां पर देखिए cos c x plus d, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो साइन का होता है cos, cos a x plus b। अब इसका अवकलन करेंगे तो इसको लिखने के लिए ए एक्स प्लस बी अलग से लिखा जाएगा, ठीक। यहाँ पर हम नेक्स्ट स्टेप में चलेंगे तो ये साइन ए एक्स प्लस बी, अब हम इसको करेंगे तो कॉस का होता है साइन, लेकिन कॉस माइनस में होता है sine c x plus d, d over d x, इसका भी करना पड़ेगा सी एक्स प्लस डी का, ठीक है, ऐसे क्लियर। अब अपॉन में तो वो चल ही रहा है अपना, ये cos c x plus d का होल स्क्वायर, ठीक है। यहां देखिए cos c x plus d, ये आपका cos a x plus b है, ये तो ऐसा ही रहेगा cos a x plus b, ठीक है। इसको हम सॉल्व करेंगे, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो x a का है तो x का a डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा, a रह जाएगा और b आपका जीरो हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि b के साथ कोई भी वेरिएबल x का नहीं है। Minus sine a x plus b ठीक है, ये माइनस और ये माइनस मैं प्लस कर दे रहा हूँ इसको, sine c x plus d into d over d x करेंगे तो इसका सी हो जाएगा और अपॉन में आपका ये चलता रहेगा cos c x plus d का होल स्क्वायर। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपका आंसर हो गया, आप इसको समझ लीजिए अच्छे से। देखिए यहाँ पर मैंने लेट y बराबर किया है sine a x plus b upon cos c x plus d, फिर differential with respect to we get. मैंने डिफरेंशियल किया, डिनोमिनेटर को पहले लिखेंगे, फिर न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन करते हैं, फिर माइनस का निशान लगाते हैं, फिर इसके बाद न्यूमरेटर, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, ठीक है, इसका डिफरेंशिएशन किया का होल होल स्क्वायर, फिर cos c x plus d हो गया, फिर इसका साइन का होता है कॉस और cos a x plus b, फिर इसका differentiation only a x plus b का करेंगे तो ए एक्स प्लस बी का डिफरेंशिएशन जब करते हैं तो इसकी वैल्यू ए आ जाएगी, क्योंकि बी के साथ हमारा कोई भी वेरिएबल मौजूद नहीं है। फिर minus sine a x plus b और कॉस का जब हमने डिफरेंशिएशन किया तो कॉस का हो गया minus sine c x plus d d over d x d over d x c x plus d. इसी तरीके से यहाँ पर हमने किया सी एक्स प्लस डी का जब हम डिफरेंशिएशन करेंगे तो सी एक्स प्लस डी का सी रह जाएगा और इस होल ये आपका चलता ही है फॉर्मूले के according cos c x plus d का होल स्क्वायर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है जो हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? क्वेश्चन नंबर सिक्स है cos x cube, cos x cube into sine square x पे पावर फाइव। ठीक है, ये फंक्शन है cos x cube into sine square x पे power five. Let y equal cos x cube into sine sine square x पे पावर फाइव, ये हो गया। अब इसको हम फर्स्ट और सेकंड के अकॉर्डिंग हम इसका वर्क करेंगे तो यहाँ पर देखिए डिफरेंशियल, देखिए प्रोडक्ट हो रहा है, बीच में प्रोडक्ट है, मल्टीपल का है, तो यहाँ दो फंक्शन है, एक कॉस का है एक साइन का है, तो यहाँ पर दो फंक्शन का हम फॉर्म यूज करेंगे डेरिवेटिव के अकॉर्डिंग। ठीक है, differential with respect to x we get d y over d x. First इसको मानता हूं, सेकंड इसको, okay. First x cube into d over d x sine square x पे पावर फाइव, ओके। इसके बाद माइनस सॉरी प्लस प्रोडक्ट में पॉजिटिव चलता है और आपका फ्रैक्शन में माइनस का, ये हो गया। फिर इसके बाद first second, second into first, ठीक है, यहां देखिए ये आपका इतना हो गया कॉस एक्स क्यूब। अब इसको जब हम करेंगे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें सबसे पहले इसका अवकलन करेंगे, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे इसकी पावर का, साइन स्क्वायर एक्स पे पावर फाइव का। सबसे पहले इसका डिफरेंशिएशन करेंगे टू साइन एक्स पे पावर फाइव, ठीक, फिर टू साइन एक्स पे पावर फाइव, फिर इसके बाद d over d x sine x पे पावर फाइव का होगा। अगेन आगे देखेंगे साइन स्क्वायर एक्स पे पावर फाइव, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे, ये होगा साइन एक्स क्यूब माइनस का माइनस का d over d x x cube. ठीक है, समझ में आ रही मेरी बात। अब यह देखिए, अब नेक्स्ट है cos x cube two sine x पे पावर फाइव। अब इसका हम डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये हो जाएगा कॉस एक्स पे पावर फाइव। फिर अगेन हम इसका फिर से डिफरेंशिएशन करेंगे एक्स पे पावर फाइव का। अभी हमने ट्रिग्नोमेट्रिक फलन फंक्शन कॉस साइन एक्स का किया था, साइन एक्स का हो गया कॉस एक्स पे पावर फाइव। अब हम इसके वेरिएबल का करेंगे एक्स पे पावर फाइव का, तो एक्स पे पावर फाइव का फिर से अगेन करना पड़ेगा साइन स्क्वायर एक्स पे पावर फाइव, और ये माइनस ये प्लस, तो यहाँ मैं माइनस कर दे रहा हूँ, ठीक है, साइन एक्स क्यूब, इसका डिफ्रेंशिएशन करूंगा तो ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर। ठीक है, यहाँ देखिए cos x cube two sine x पे पावर फाइव कॉस एक्स पे पावर फाइव, इसका होगा फाइव एक्स पे power four minus sine square x पे power five into sine x cube three x square. देखिए ये इसका आंसर हो गया d y over d x, d y over d x, ये इसका आंसर हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, आपको समझ में आ रहा है? मैं एक बार दोबारा से आपका क्लियर कर दे रहा हूं जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना रहे।
ठीक है, इसको थोड़ा असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में अगर लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो। यहाँ पर जैसे ये फाइव एक्स पे पावर फोर है तो इसको लिख दो आप फाइव और टू, ये फाइव टू का टेन हो जाएगा, टेन एक्स पे पावर फोर आपका कॉस एक्स, चाहे ऐसा ही बना रहने दो कोई फर्क नहीं पड़ता इतना। पहले आप इसको समझ लो मैंने कैसे किया है। कॉस एक्स पे घात तीन साइन स्क्वायर एक्स पे पावर फाइव, ठीक है। यहाँ दो फंक्शन थे ट्रिग्नोमेट्रिक, एक कॉस का था एक साइन का था, तो हमने इसको एक को फर्स्ट माना एक को सेकंड माना। Differential with respect to x we get d y over d x cos x cube d over d x sine square x, x पे पावर फाइव प्लस, यहाँ पर हमने डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर का फॉर्म लगाया है, साइन स्क्वायर एक्स पे power five d over d x cos x cube. यहाँ देखिए एक कॉस एक्स क्यूब, फिर इसका हमने इसका सबसे पहले पावर का किया डिफरेंशिएशन, तो टू साइन एक्स एक्स पे पावर फाइव, फिर हमने साइन एक्स पे पावर फाइव का किया डिफरेंशिएशन, तो यहाँ पर थोड़ा सा नीचे स्टेप में आप देख लीजिए टू साइन एक्स पे पावर फाइव, ठीक है, ये तो वैसा ही कि वैसा लिखा है। फिर साइन एक्स पे पावर फाइव का हमने किया कॉस एक्स पे पावर फाइव, ठीक है, फिर एक्स पे पावर फाइव का फिर अगेन डिफरेंशिएशन करेंगे तो एक्स पे पावर फाइव का डिफरेंशिएशन फाइव एक्स पे पावर फोर हो जाएगा। इसी तरीके से नेक्स्ट स्टेप में आप देख लीजिए साइन स्क्वायर एक्स पे पावर फाइव तो वैसा का वैसा ही लिखा है, लेकिन कॉस एक्स क्यूब जो लिखा है उसको हमने किया माइनस साइन एक्स क्यूब, फिर माइनस साइन एक्स क्यूब हो गया ये, फिर अगेन इसका डिफरेंशिएशन किया ये d over d x x cube, फिर माइनस साइन स्क्वायर एक्स पर पावर फाइव साइन एक्स क्यूब, ये हो गया थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है, ये आपका आ गया, ये आपका आंसर है, ठीक है। फिर भी ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में हम आज बात कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर सेवन है two under root cot x square, two under root cot x square, ठीक है, ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, यानी टू बाहर है, ठीक है। Question number seven, let y equal to under root cot x square, ये क्वेश्चन है अपना, ठीक है। हमें इसको कैसे सॉल्व करना है उसको जरा देखते हैं, जानते हैं किस तरीके से हम करेंगे। तो ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने से पहले हम पहले इसको अच्छे से लिखेंगे, कॉट एक्स स्क्वायर पे पावर एक बट्टे दो, ठीक है, इसको हमने इस तरीके से लिख लिया। अब हम इसका करेंगे differential with respect to x, we get करेंगे तो यहाँ पर होगा d y over d x equal सबसे पहले टू एक बट्टे दो कॉट एक्स स्क्वायर, ठीक है। फिर इसका डिफरेंशियल करेंगे cot d over d x cot x square का, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए टू से टू कैंसिल हो गया, यहाँ पर कॉट एक्स स्क्वायर, ठीक है, कॉट एक्स का होता है cosec square, cosec square x square, ठीक है। फिर हम करेंगे ये माइनस का आएगा d over d x x square, ठीक है। यहां पर देखिए cot x square, cot square x square, ये minus cos cosec square x square, फिर इसका करेंगे टू एक्स, ठीक है। ये आपका हो गया d by over d x, ठीक, ये आपका फॉर्म खुल के आ गया, ठीक है, आपको समझ में आ गया। इसको एक बार दोबारा से देख लीजिए मैंने कैसे किया है। ये क्वेश्चन है आपका question number seven, two under root cot x square. यहाँ पर हमने लेट वाई बराबर two under root cot x square मान लिया, फिर इसका अंडर रूट हमने हटाया, तो अंडर रूट हटाने पर ये ब्रैकेट आया एक बट्टे दो, फिर हमने differential with respect to x किया, तो सबसे पहले हम घात के रूप में इसके घात, इसकी जो पावर है, पावर को हम सॉल्व करेंगे d y over d x equal two into one by two cot x square, ठीक है। कॉट एक्स स्क्वायर यहाँ पर माइनस एक बट्टे दो आएगा, माइनस एक बट्टे दो, ठीक है। ये कॉट स्क्वायर माइनस एक बट्टे दो आएगा, क्योंकि एक में से आधे में से एक घटाएंगे तो माइनस का हाफ आएगा, ये माइनस का एक बट्टे दो यहाँ पर आ जाएगा। फिर इसके बाद d over d x cot x square का हमने किया, तो कॉट एक्स स्क्वायर का फॉर्मूला होता है कॉट एक्स का कोसेक स्क्वायर एक्स माइनस का, तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर, फिर इसका हमने अवकलन किया तो एक्स स्क्वायर आ गया। फिर यहाँ देखिए d y over d x minus cot square x square minus half cosec square x square two x, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर एट है, क्वेश्चन नंबर एट है कॉस अंडर रूट एक्स, ठीक है, कॉस अंडर रूट एक्स, वही तरीका है, लेट वाई बराबर कॉस रूट एक्स, वाई बराबर कॉस रूट एक्स। अब हम इसका सबसे पहले differential with respect to x we get, ठीक है, d y over d x, cos under root x लिखा है तो cos, cos under root x का होगा क्या होगा, कॉस का होता है साइन, साइन माइनस का आएगा साइन अंडर रूट एक्स, ठीक है, और फिर d over d x root x का करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट टर्म है, यहां देखिए minus sine, sine root x, अब रूट एक्स का करेंगे तो एक्स पर रूट का मतलब होता है एक्स पे पावर एक बट्टे दो, एक बट्टे दो को हम करेंगे तो एक बट्टे दो एक्स पे पावर माइनस एक बट्टे दो, ये आपका हो गया माइनस एक बट्टे दो sine root x upon root x, ठीक है। ये प्रश्न हो गया, आपको समझ में आ गया, ठीक है। देख लीजिए एक बार दोबारा से मैं बता दूं, कॉस अंडर रूट एक्स ये क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर 8, हमने इसको बाई बराबर मान लिया, फिर differential with respect to x we get किया तो d y over d x equal cos का होता है minus sine, minus sine under root x, d over d x root x, तो minus sine root x one by two x पे पावर एक बट्टे दो, एक बट्टे दो एक्स पे पावर माइनस एक बट्टे दो, माइनस एक बट्टे दो sine root x into one upon root x, ये आपका प्रश्न हो गया, ठीक है। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम रह जाती है तो vikkipedia चैनल पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और अगर आपको ऑनलाइन क्लासों से जुड़ना है तो नीचे चली रही पट्टी पर जो नंबर पड़ा है आप उसे कांटेक्ट करके ऑनलाइन क्लास से हमारे हमसे जुड़ सकते हैं। देखते रहिए vikkipedia चैनल। जय जिनेंद्र, जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे।